Yo what is up guys कैसे सबसे भी welcome back to my vlog so guys आज के इस व्लॉग में मैं बात करने वाला हूँ sheru के बारे में। Five month experience with my dog so आज की वीडियो की टॉपिक जो है ना वो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है और आपको भी बहुत मज़ा आएगा। और अगर आप कोई डॉग ले रहे हो ना तो सबसे पहले वीडियो देखो और फिर लो, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन भी दिया है मैंने। एंड चलो सीधा वीडियो की ओर चलते हैं और इन्जॉय करना और भाई।
सो गाइस आज के इस व्लॉग में मैं बात करूँगा five month experience with my dog labrador dog के बारे में। सो, मैं ना वीडियो को कर लेता हूँ शुरू बिना कशी तो नंबर वन पॉइंट पे वो है चिविंग। सो, मैंने सबसे पहले जब मैंने एक ये डॉग ख़रीदा था sheru को तब सबसे पहले उसकी दिक्कत थी चिविंग क्योंकि ना अगर आप भी कभी डॉग खरीद रहे हो ना कभी भी उसे ऐसी जगह पे मत रखना। अगर आपके रूम में कोई फर्नीचर है महंगा वाला फर्नीचर वगैरह तो वहाँ पे मत रखना क्योंकि वो सारा कुछ खा लेगा। सो सेम चीज़ मेरे साथ भी और मैं नहीं चाहता कि ये चीज़ आपके साथ भी हो जाए। सो, मैंने देख आ, हम लोगों ने जब उसे लाया था तो बहुत ही मस्ती था। उसने अलमारी और जो मेरे स्टडी टेबल है उसके सारे के सारे जो नीचे से सारे वुड वगैरह खा लिए थे। और अभी तो इतना बड़ा घोड़ा हो गया पाँच महीने का हो गया फिर भी इसे अक्ल नहीं है। आ, मुझे लगता है कि हमने इसे ना बहुत सारे टॉयज़ ला के दिए हुए थे जैसे कि वो बर्गर मिलते हैं बाद में कुछ फ्राइज़ वगैरह मिलता है टॉयज़ होते हैं ना उनके। सो वो सब ला के दिए थे वो भी उसने सारे के सारे खा लिए है। उनमें से कुछ भी नहीं बचा उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए थे और हम लोगों ने बाद में उसे फेंकना पड़ा उसको पीसीस का रख के फ़ायदा क्या है? और अभी ना हम लोगों ने उसके लिए जो मतलब टॉय तो नहीं लाया है अब तक फ़िलहाल नहीं लाया है लेकिन हम लोग उसके लिए अभी इस बार टॉय लेंगे ना तो वो एक कोई तो कोई तो ये रहता है वो पता नहीं कौन सा मटेरियल रहता है जो काटने से टूटता नहीं है मुझे पता नहीं लेकिन डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा उसकी। सो वो ले लेंगे हम। और जो सेकंड पॉइंट है वो है स्लीपिंग। सो labrador को सोना भी बहुत पसंद होता है। तो वो ना मुझे लगता है sheru जो है वो रात के साढ़े दस बजे सोता है। सुबह सुबह जल्दी उठ जाता है सुबह जल्दी उठ के बाद में मैं उसे खाना वगैरह देता हूँ। खाना लेने के बाद फिर से सो जाता है तो मतलब आठ घंटा वगैरह वो ये सोता ही रहता है दिन में। सो वैसे labrador होते लेज़ी है लेकिन बहुत एक्टिव भी होते हैं बहुत फ्रेंडली भी होते हैं और labrador मतलब भाई बहुत क्यूट भी होते हैं ऊपर से। और जो थर्ड पॉइंट है वो है इसके खाने का। सो ना आ, मैं इसे खाने के लिए देता हूँ ये वाला जो पैकेट है मेरे पास ये जो ड्रूल्स है ये ड्रूल्स वाली पैकेट देता हूँ मैं इसे। सो सो ये ड्रूल्स वाली पैकेट देता हूँ मैं इसे लेकिन ना ये खाता नहीं है ये ड्रूल्स जो है pedigree है इसकी ये खाता नहीं है। इसके लिए ना मैं उसके साथ इसे ये जो स्टिक्स होती है ये जो स्टिक्स होती है एक मिनट मैं निकाल के दिखाता हूँ आप लोगों को। देखिए कुछ इस तरह से एक स्टिक होती है ये वाली।
तो इसे ना मैं मतलब पीसेस पीसेस करके ना इसके pedigree में डाल के पूरा मिक्स करके दे देता हूँ और फिर ये सारा खाना खाता है। एंड फिर यहाँ पे है ना मेरे पास dentastix है इसकी, इसके ऊपर का जो पैकेट था वो तो उड़ा दिया है मैंने। सो ये इसकी dentastix है, ये ना इसके दांतों के लिए बहुत अच्छी होती है, ये बहुत हार्ड होती है, लेकिन जैसे ये मुंह में डालता है वो, वो ये मेल्ट हो जाते हैं उसके मुंह में और ये बहुत जल्दी खा लेता है। वैसे ये डॉग को खाने में ना बहुत ज़्यादा पंद्रह से दस मिनट लग जाते हैं, लेकिन ये पाँच मिनट में ख़त्म कर लेता है। एंड then मैं इसे कभी-कभी, ये ग्रेवी है, ये इतना नहीं खाता है वो, कभी-कभी अगर इसका मूड हो जाए तो मैं इसे ये pedigree वाली ग्रेवी देता हूँ। और यहाँ पे जो है ना ये है इसकी milk bone, ये बहुत आसानी से बैंड टूट भी जाती है। सो या ये जो है ना ये, ये देखिए ये आसानी से टूट जाती है और मैं इसे हाफ करके देता हूँ इसे जब भी देता हूँ। और मैं ना इसे training treats भी देता हूँ, वो फ़िलहाल मेरे पास नहीं है, वो ख़त्म हो गया है। और जो फोर्थ चीज़ है वो है खेलने का टाइम इसका। सो, मैं आपको ये एक बात बता दूँ, ये जब भी इसका खेलने का टाइम हो जाता है ना, ये ना sheru नहीं होता है, पता नहीं कौन से एकदम एग्रेसिव, एग्रेसिव भी नहीं खेल सकते, एकदम बीस्ट मोड पे चला जाता है कि हम लोग भी इसे कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। ये पूरा पागल हो जाता है खेलने के बाद। और न, खे-, वैसे खेलते तो हम टेरेस पे है, लेकिन ये पूरा पागल हो जाता है यहाँ से वहाँ, और इसे कंट्रोल करना भाई छोड़ ही दो। जो फिफ्थ चीज़ है वो है पानी। हाँ, labrador की ना सबसे फेवरेट चीज़ बोले तो पानी होती है, क्योंकि ना, अ, जब भी मैंने sheru को लाया था ना, मुझे वैसे बाकी सब कुत्ते जो होते हैं ना वो पानी से बहुत डरते हैं, लेकिन sheru वैसा नहीं है। sheru को पानी बहुत पसंद है and even all labrador loves water. लेकिन जब इनके नहाने का टाइम होता है ना तो उस समय इन्हें पानी नहीं चाहिए, नहाने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होते हैं। लेकिन अगर ऐसे मैं अगर समझ बाहर, अ, प्लांट्स को पानी डाल रहा हूँ उस समय पागल हो जाता है पानी के लिए। इसका कंटेनर जो है इसके अंदर जब भी मैं पानी डाल के रखता हूँ ना तो वो पानी पीता नहीं है, वो पानी से खेलता है उस समय। इसके लिए मैं कभी भी कंटेनर में पानी रखता ही नहीं हूँ। और जब ये मतलब मैं इसे टाइम दे दो घंटे के बाद मैं खुद ही इसे पीने देता हूँ पानी। और जो सिक्स प्रॉब्लम है, जो सबसे मेन प्रॉब्लम है वो है वो ये labrador जो होता है वो कभी भी घर पे अकेले नहीं रह सकते। सो, मतलब अगर आप कहीं, अ, एक दो, अ, मतलब पंद्रह, पंद्रह दस मिनट के लिए जा रहे हो या आधे घंटे के लिए जा रहे हो तो सही है, अ, मतलब भौंकेंगे, थोड़ा बहुत भौंकेंगे, लेकिन फिर भी, लेकिन अगर आप एक, एक घंटे दो घंटे तो ये लोग घर पे नहीं रह सकते, क्योंकि मैंने खुद सो मैंने इसे एक बार, हाँ, हम लोगों ने इसे घर पे छोड़ा था और हम लोग शायद से एक घंटे, एक या दो घंटे तक घर में नहीं आए थे, हम लोग घर से बाहर थे और इसने पूरा घर हिला दिया था भौंक भौंक के।
Bye sheru, bye.
Bye. और हाँ एक बात तो मैं बोलना भूल ही गया कि अगर sheru के हाथ में अगर समझ कुछ भी लग गया कोई कीमती सामान तो वो देता नहीं है कभी भी। एंड राइट now बहुत सा बहुत ज़्यादा हाइपर हो चुका है और फ़िलहाल अभी वो खेल रहा है यहाँ पे। और अभी कुछ देर पहले तो मेरा पाँव भी काट रहा था, इसके लिए मुझे video ठीक से बनाने नहीं दे रहा था।
एज you can see अभी फ़िलहाल ना यहाँ पे मैंने उसकी सारे ट्रीट्स रख दी थी ना, तो इसे बहुत मतलब इसे स्मेल आ गई थी और यहाँ पे आके वो भौंक रहा है बहुत ज़्यादा। नो sheru, नहीं मिलेगा भाई, ऐसे नहीं मिलेगा।
सो गाइस आज के इस video में इतना ही। मैं मिलता आपको जल्दी नेक्स्ट video में। अगर आपको video पसंद आए तो video को लाइक करना ना भूले और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। और मिलता आपको जल्दी नेक्स्ट vlog में। Till then take care and bye bye.
No sheru.